दोस्तों मैंने इस bulb को कुछ दिन पहले रिपेयर किया था, यानी दो से तीन दिन हो गया। और जो दोस्तों यह bulb है यह लगभग में एक से दो घंटे जला, इसके बाद यह पूरी तरह से बंद हो गया। अब इसमें क्या फॉल्ट आया होगा उसको देखेंगे। तो देखिए दोस्तों इसके अंदर मैंने डीओबी को लगाया था। देखिए यहाँ पर मैं डीओबी को लगाया था और दोस्तों देखिए यहाँ पर मैं दोनों पेंच को अच्छे से कसा था। और यहाँ पर जो हीटसिंक पेस्ट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं पेस्ट को भी मैंने यहाँ पर अप्लाई किया था और पेंच भी अच्छे से टाइट किया था, लेकिन दोस्तों यह पूरी तरह से बंद पड़ गया। अब देखिए दोस्तों इसमें जो फॉल्ट हमको दिख रहा है, जो हमारा एक S M D L E D है, यहाँ पर देखिए बर्न हो चुका है। तो दोस्तों हो सकता है कि जो वोल्टेज है वो ज़्यादा मिल गया होगा, जिसके कारण जो हमारा एक एलईडी है वह जल गया। तो दोस्तों डीओबी का कोई भरोसा नहीं होता है। आप डीओबी को लगाएंगे तो ये हमारा डायरेक्ट फेस और न्यूट्रल से चलता है, इसमें कोई भी हमारे ड्राइवर सर्किट नहीं लगते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको चेक करके आपको दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं होल्डर में इसको यहाँ पर कनेक्ट कर लिया और जो इसका प्लग है दोस्तों इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ। तो देखिए हमारा जो bulb है वह नहीं जल रहा है। और अब इसमें जो हमारा एक एलईडी है वही ख़राब है। तो यहाँ पर मैं इसको शॉर्ट करके सबसे पहले देखता हूँ कि वाकई में दोस्तों हमारा यही ख़राब है या कोई दूसरा। तो मैं दोस्तों एक छोटा सा वायर लेकर के इसको शॉर्ट कराता हूँ। यहाँ पर देखिए इस प्रकार से मैंने एक छोटा सा वायर ले लिया हूँ। अब यहाँ पर हम इस S M D L E D को आपस में शॉर्ट कराएंगे। तो अगर हमारा जल रहा है तो समझेंगे कि हमारा यही एस एम डी खराब है। तो देखिए आपको हाथ से भी टच नहीं करना है, वरना आपको झटका लग सकता है, क्योंकि इसमें दोस्तों हमारा डायरेक्ट जो भी एसी वोल्ट आ रहा है। तो यहाँ पर मैं इसको शॉर्ट कराता हूँ दोस्तों। आपको अगर दोस्तों मैं यहाँ पर इस S M D L E D को आपस में शॉर्ट करता हूँ, यानी यहाँ पर जो दो वायर है इसके बाद मैं देखता हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये पूरी तरह से हमारा बंद पड़ा है। और यहाँ पर मैं कर रहा हूँ तो मेरा सीरीज वाला bulb देख सकते हैं जल रहा है, यानी कि यहाँ पर हमारा एसी वोल्ट आ रहा है। तो दोस्तों इसमें और हमारे कुछ S M D L E D fuse हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों कि इसमें एक हम अच्छे कंपनी का एक ड्राइवर लगाएंगे और एक एम सी पी सी बी। देखिए डी ओ बी तो यूज हो जा रहा है। तो, तो दोस्तों हम एक जो हमारा एम सी पी सी बी आता है यानी 9 वाट का, देखिए इस प्रकार से एक हम 9 वाट का एम सी पी सी बी लगाएंगे और इसके बाद एक हम 9 वाट का ड्राइवर सर्किट लगाएंगे। देखिए ओरिजिनल ड्राइवर सर्किट है, यानी led bulb से निकाला गया है। तो इसमें कुछ फॉल्ट आ गया था दोस्तों, तो मैंने इसको अच्छे से रिपेयर कर दिया हूँ। अब इसको मैं इसमें लगा लूँगा। तो देखिए दोस्तों, आपके समय को बचाने के लिए मैं इसको साइड में रखता हूँ। और एक दोस्तों मैं इसी प्रकार का यहाँ पर जो भी है, यहाँ पर देखिए पूरा खाली रखा हूँ। यहाँ पर देखिए इसका कैप है और यह पूरा इसका कवर है और यहाँ पर हीटसिंक है और यहाँ पर पेच है। तो दोस्तों आपके समय के लिए मैं यहाँ पर सबसे पहले एक जो भी इसका दोस्तों रॉ मटेरियल है मैं यहाँ पर रखा हूँ। अब इसमें हम सबसे पहले mcpcb को अच्छे से टाइट कर देंगे। देखिए दोनों पेज को मैं सबसे पहले खोल करके इस mcpcb को यहाँ पर मैं लगा लेता हूँ। देखिए मैंने mcpcb को यहाँ पर अच्छे से टाइट कर लिया हूँ। दोस्तों आपको एक एक पॉइंट आपको बता रहे हैं। सबसे पहले आप अगर led bulb को बढ़िया तरीके से अगर आप बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप जो इसका पेंच है दोनों को अच्छे से टाइट कर दें और जो हमारा यह हीटसिंक प्लेट है। इसके बाद यहाँ पर जो हमारा ड्राइवर सर्किट है, देखिए देखिए दोस्तों इसमें से हमारा दो वायर निकला है और यहाँ पर फेस और न्यूट्रल, या तो यहाँ पर फेस न्यूट्रल किसी पर या किसी पर भी आप लगा सकते हैं। तो जो इसका वायर है दोस्तों दोनों यहाँ पर इस होल में इसमें डालना है। देखिए इस प्रकार से करेंगे और जो हमारा वायर है इसको अच्छे से मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ। तो सबसे पहले आपको दोस्तों इस वायर को यहाँ पर लगाना है। तो मैं सबसे पहले दोस्तों वायर को भी अच्छे से यहाँ पर लगा लेता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर ड्राइवर सर्किट को अंदर इस प्रकार से डालने के बाद जो वायर है दोस्तों यहाँ पर हमारा दो वायर निकल जाता है। देखिए बाहर की तरफ छोटे छोटे वायर आ गए हैं। इसको इस प्रकार से मोड़ने के बाद यहाँ पर आपको जो भी सोल्डरिंग आयरन है, आप सोल्डरिंग आयरन से यहाँ पर अच्छे से आपको सोल्ड करना है। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर बढ़िया तरीके से सोल्ड कर देता हूँ। देखिए देखिए दोस्तों मैंने दोनों पॉइंट को अच्छे से यहाँ पर सोल्डरिंग आयरन से सोल्ड कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब जो हमारा ड्राइवर सर्किट है यह बाहर नहीं निकलेगा। अब यहाँ पर जो दोस्तों वायर है यहाँ पर देख सकते हैं कि रेड कलर का है और एक ब्लैक कलर का है। और mcpcb में दोस्तों आप देख सकते हैं एक हमारा प्लस पॉइंट यहाँ पर दिया है और एक माइनस पॉइंट। तो दोस्तों जो ब्लैक वायर है mcpcb के माइनस में लगेगा और जो रेड वायर है mcpcb के प्लस में लगेगा लगेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों वायर को बाहर निकालेंगे। देखिए यहाँ पर इस प्रकार से रखेंगे और जो हमारा यह ड्राइवर सर्किट का वायर है इसको आप बाहर निकाल लीजिए। हाँ, यहाँ पर देखिए वायर बाहर की तरफ निकल गया है। अब यहाँ पर जो वायर है दोस्तों ब्लैक यानी माइनस पॉइंट और रेड प्लस पॉइंट, तो यहाँ पर मैं दोनों को सोल्डरिंग कर देता हूँ।
देखिए दोस्तों मैंने अच्छे से यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिया हूँ। अब जो इसका दोस्तों ऊपर का कवर है मैं इसको यहाँ पर लगा लेता हूँ। अब दोस्तों यह हमारा एलईडी बढ़िया तरीके से जलने के लिए तैयार है। तो दोस्तों आप जो है कि अगर आपका भी bulb जल्दी जल्दी जल रहा है तो आप ड्राइवर सर्किट वाला bulb को बनाइए, आपका जो एलईडी bulb है वो हंड्रेड परसेंट दोस्तों लंबे समय तक चलेगा। तो देखिए दोस्तों मैं सबसे पहले इसको टेस्ट भी करके आपको दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पर होल्डर है और होल्डर में हमारा वोल्टेज आ रहा है, तो यहाँ पर मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो जो हमारा bulb है दोस्तों एलईडी bulb है, ये बढ़िया तरीके से हमारा जल रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप टिकाऊ led bulb को बना सकते हैं। तो देखिए मैं एसी वोल्ट को डिसकनेक्ट कर दिया और जो हमारा led bulb है यह अब पूरी तरह से सेफ और सुरक्षित है। तो इस प्रकार से आप भी दोस्तों बना सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को हमारे लाइक कर दें और हमारे चैनल पर दोस्तों नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें, खुश रहें।